हाई फ्रेंड्स नमस्कार और वेल्कम बाक टो इस्टेडी क्लासेज तो प्यारे दोस्तों सभी जानते हैं कि H.T.P.T. Commerce 2022 जो पेपर है उसमें ज्यादा समय नहीं है नवंबर के सेकिंड वीक में आपका examination conduct हो जाएगा और इसके लिए क्या आपकी strategy होनी चाहिए किन चीज़ों पर आपको focus करना है क्या sources को आप follow कर सकता है वो मैं आपको यहाँ पर इस session में बताने वाला हूँ तो आईए फड़ा-फड़ से let's start this session तो प्यारे दोस्तों सबसे पहला काम मैंने क्या किया अब मेरको आपको बताना था कि कहां पर किन चीज़ों पर जादा focus करें क्या चीज़े examination perspective से important है कहां से जादा सवाल आते हैं और इसके लिए मैंने पिछले 5 साल के estate के paper उठाए यानि कि मैंने 2021, 20, 19, 18, 17 ये paper उठाए अब मैंने देखा कौन से portion से कितने सवाल यहां पे आए हैं तो मैंने अपने syllabus को इन 4 portions में divide किया देखो ये accounts और business studies वाला classification है न ये KVS और NVS में follow करते हैं तो मैंने वैसे ही कुछ लेके चला हूँ यहां पे और इसके लावा economic statistics और research और taxation वाला पार्ट भी यहां पे आ जाता है तो अगर मैं बात करूँ कौन से portion से जादा सवाल आ रहे हैं तो 2021 के अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकता है 28 सवाल accounts costing से और 32 सवाल business studies से business studies के अंदर यहां पे मैं international business business laws और business finance को भी इंक्लूड कर रहा हूं तो अब यहां पे आप देख सकते हैं कि लगबग वेटेश बराबर बराबर रहा बाकी economic statistics research और taxation से कोई सवाल नहीं पूछा गया तो यह वाले topics आपके लिए बहुत important हो जाते हैं और अगर आप यह trend को देखेंगे तो आप देखते हैं कि लगबग सभी examinations में जो business studies वाला portion है उससे भरपूर सवाल आ रहे हैं तो 32 सवाल जैसे 2021 में आए और उससे पीछे अगर आप 2021 में तो सवाल बहुत आ गए बट उससे पहले इतने सवाल इसमें नहीं आ रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि उससे पहले कि अगर आप papers देखें तो accounting और economics statistics research का weight is कुछ-कुछ बराबर बराबर चल रहा है तो accounting के अंदर 13, economics के अंदर 14 तो ऐसा कुछ आप देख सकते हैं कि बराबर बराबर वेटे चल रहा है और कुछ मेरे दोस्त income tax को लेकर बहुत चिंतित थे कि उससे भी सवाल आते हैं तो इंकम टेक्स से सवाल 18 और 17 में आया था एक-एक सवाल आया था उसके लिए आपको पूरा income tax पढ़ना है तो वो time waste होगा मेरे साब से तो अब इस chart को द तो प्यारे दोस्तों अगर बात करें भई कहां से प्रिपेर करें इस examination के लिए तो अब हमें यह चीज तो समझ में आ गई कि इस examination में हमें जो focus करना है एक तो accounts और costing पर focus करना है और economics और statistics पर यहां पर आपको focus करना है तो यह वाले जो portions और यह वाले topics आपको पढ़के जान करेंगे जितने आपकी अभी knowledge है उससे भी कर लेंगे तो आपका जो focus होना चाहिए वो इन तीन चीज़ों पर होना चाहिए और इसमें भी सबसे जादा सवाल हमने देख लिए बिसनस study से पूछा जा रहा है तो यह वाला portion आपका अच्छा होना चाहिए अब देखो business studies की ज देख सकते हैं तो business studies की जब मैं बात करता हूं तो इसमें मैं जो business studies वाले topic है basic topics है वो भी include करता हूं इसके साथ में हमारे जो management वाले topics है वो तो आई जाते हैं बट यहाँ पर मैंने business laws को भी consider किया क्योंकि हमारे पास state के अंदर कुछ contract law की उपर सवाल आ जाते हैं कुछ negotiable instrument की उपर सवाल आते हैं और कुछ consumer protection act की उपर भी सवाल आते हैं तो यह तीन कानून है जो कि आपको पढ़के जाने होते ह इनको भी आपको cover up करना है business studies पढ़ते समय और अब 11-12th की NCRT से वैसे तो basic coverage हो जाएगी आपकी बट कुछ topics आपके उसमें cover up नहीं हो पाएंगे कुछ loss वहाँ पे नहीं cover हो पाएंगे तो उसके लिए आपको अपनी B.com और M.com के books पढ़नी पढ़ेंगी ऐसी finance की अगर मै आपको सवाल मिलेंगे तो इन सबको भी आपको deal करना है इन सबको भी cover करना है तो अगेन 11-12th की NCRT में यह सब चीजें नहीं cover हो पाएंगी तो इनके लिए भी आपको अपनी B.com और M.com की books को refer करना पड़ेगा फिर से बता रहा हो this portion is the most important इसमें आपने जितना maximum score कर लिया तो पूरा-पूरा 11-12th NCRT से आपका cover up हो जाएगा 11-12th की NCRT का जो accounts है आपने वो अच्छे से पढ़ लिया तो examiner इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा तो आपको accounts के लिए तो इसी को refer कर लेना चाहिए अगर मैं costing वाले portion की बात करूँ तो जैसे कुछ सवाल standard costing वगरा के दे चुक है उसके according की आप उनी topics को पढ़िए economics और statistics की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप 11-12th की NCRT तो follow करी सकते हैं बट यहाँ पे आपके ना कुछ सवाल थोड़े से high level की आ जाते हैं कुछ research के उपर सवाल आ जाते हैं तो उनके लिए या तो आप अपने m.com वाले notes refer कर ल सीमा तो आपको m.c.qs की practice भरपूर करनी है देखो त्यारी की सीमा होती है एक त्यारी आपको एक level तक ही लेकर जा सकती है उससे आगे आपको बढ़ना है तो practice ही आपको लेकर जाएगी और practice आप कहां से कर सकते है एक तो h.t. वाले हर साल paper हो रहा है h.t. तो h.t. वाले जो को बाकी PGT के paper मिलते हैं उनको भी solve करें और और भी practice करने का मन है तो आप UGC net के previous year भी practice कर सकता है बट इसमें थोड़ा सा आपको selective होना पड़ेगा तो जो चीजे अपने syllabus में आपको उनहीं पर focus करना है तो अब ऐसा नहीं है कि आप जैसे माल लीजे कि आपने क्या कि अब combination में अब हमारे पास्स जादा समय नहीं बचा है इन प्यारे दोस्तों आप एवस्टेटी क्लासे का जो एस्टेट 2022 कॉमर्स का question बेंक आप उसे भी check out कर सकता है उससे भी आपकी काफी अच्छी-कासी practice हो जाएगी और आपको full-length walk test भी यहाँ पे मिल जाएंगे जिसमें आ अगर आपने इस examination को clear करने का ठाना है अगर आपका target है कि आपको हर्याना के अंदर एक PhD का job चाहिए तो यह examination आपको clear करना बहुत जरूरी है permanent vacancies भी बहुत ही जल्द आने वाली है तो I would strongly recommend कि आप फड़ा-फड़ से अपना जो preparation है वो start कर दे अगर आप थोड़े से बढ़ थाल्द बेस्ट